नमस्कार दोस्तों आपने सेनिक एकेडमी के यूटूब चेनल पर मैं कनेलाल चोधरी आपका हार्दिक दिल से स्वागत करता हूँ आज अपन नमबर सिश्टम के पार्ट थरी के बारे में पढ़ेंगे और पार्ट थरी के अंदर अपन दो पार्ट अपन पहले कंप्लीट कर चुके विटा कौन कौन से पार्ट कंप्लीट कर चुके है और यदि आपने वीडियो किसी बच्चे ने नहीं देखिये तो पहले प्ले लिस्ट के अंदर जाके नमबर सिस्टम का पार्ट वन और पार्ट तू देख लिजिए उसके बाद आपको पार्ट थरी अच्छे से समझ में आगा डिजीट अपन पढ़ चुके प्लेस वेल्यू एंड फेस वेल्यू पढ़ चुके ग्रेट एंड इस्मोलेश नमर पढ़ चुके पारे में मैं आपको बताऊं वन को रोमन नमर में क्या लिखते हैं वन को रोमन नमर में फैस्थ टू को थ्री को फॉर को फिप्त को शिक्स को फिवन्त को एर्थ को वी ट्रिपल आई और नाइन्थ को तैन को अक्से देनोट करते हैं अब अपने को पता है कि वन के लिए आई यूज किया या फैस्ट जिसको पन बोलते हैं सेकेंड थार्ड अब आपन ये कह सकते हैं कि पांच के लिए क्या यूज हुआ वी दस के लिए क्या यूज हुआ अक्स फिप्टी के लिए एल यूज होगा हंड्रेड के लिए सी यूज होगा ये आपको बेटा लर्ण करने हैं फाइव हंड्रेड के लिए आपको इपास डी यूज होगा और थाउजेंट के लिए आपके पास या तो M यूज होगा वरना आपको कई जगे के लिखावा भी मिल जाएगा तो के लिखावा मिल जाए तो डरने की जूट नहीं है वो भी किसके लिए यूज होगा है थाउजन के लिए परन्दू most awfully M लिखावा आपको मिलेगा यह आपको learn करना है अब आपकी Roman नमर में सबसे बड़ी समस्या क्या आती है 1 से 10 तक सबी बच्चों को याद रहते हैं और इस जिसको याद नहीं है वो याद कर लेना Norman कोई भी चीज 3 से regular continuity में 3 से 4 वार repeat नहीं होनी चीए जैसे मेरे को 4 लिखना था तो मैं 4 टाइम आई नहीं लिखूँगा कहने का मिंस यह है यह नहीं लिख सकता में कभी भी ध्यान देना Roman नमर में continuity में 4 बड़ नहीं आ सकता maximum कितनी बड़ आ सकता है 3 बार आ सकता है continuity में देखो 3 बड़ आया 4 बड़ आते ही आपको आगे वाले पे तो ऐसी situation कहाँ कहाँ पनपती है एक तो 4 वाली situation पे और एक 9 पे बेटा ध्यान देना एक 4 पे पनपती है और एक 9 पर पनपती है तो बड़ा 4 और 9 पर पनपती है तो अपने को 4 और 9 का specially ध्यान देना है कि 4 कहाँ utilized हो रहा है तो 4 के जब उपर आये तो 5 की उपर जाएंगे तो 5 क्या है? 5 है V और इससे जस्ट पहले आता है फोर एक पहले आता है तो एक लगा दिया 9 किस से पहले आता है? 10 से पहले आता है 10 के लिए क्या यूज हुआ है? X और X यूज हुआ है और 9 जश्ट एक पहले आता है तो एक लगा दिया आई एक्स बन गया समझ में आई या नहीं आई तो आपको हमेशा पूरे रोमन नमबर में सबसे ज़्यादा दो ध्यान देना है बेटा वो 4 और 9 पे देना है बाकी नोर्मल है इतने ज़्यादा हाड नहीं है ये तो जुरूर आपको लेर्ण करने पड़ेंगे 5 का V होता है 10 का X होता है 50 का L होता है 100 का C होता है 500 का D होता है 1000 का M होता है देखिए जिससे मैं आपको बात करूँ एक New Slide के उपर मैं आपसे बात करूँगा ये बात है जिससे मैंने कहा आप धान से देखिए मैंने कहा 19 आपने कहा 9 आया है इसमें क्या आया है वेटा 9 आया है इसमे 9 आया है तो 9 के लिए तुम्हें क्या लिखता हूँ 9 10 से जिस्ट पहले आता है तो I X लिखूँगा अच्छा कि 19 10 10 पहले इसमें पहले है ये 1 है 10 पहले है 10 का क्या लिखते हैं तो इसको लिखा गया X I X जैसे मुझे 11 लिखना है तो आप इधर से 1 से 1 से 1 है 1 है 1 को क्या लिखते है वेटा ये लिखते हैं अच्छा जी ये वन 10 spellets पे और 10 spellets के लिए क्या यूज होता है X क्योंकि मैंने भी बताया था 5 के लिए V यूज होता है 10 के लिए X यूज होता है और आपका 50 के लिए L यूज होता है 100 के लिए C यूज होता है 500 के लिए D यूज होता है और thousand के लिए क्या यूज जोता है वेटा यूज जोता है यह आपको ध्यान में रखना है Roman नमर से एक क्यूसन Military School और सेनिकी स्कूल के exams में 100% एक से 2 क्यूसन पूछे जाते हैं तो आपको ध्यान से Roman नमर के उपर covering करनी है जैसे मुझे 12 लिखना आपने देखा यह two है one spell S पर आये two है तो यह two लिख दिए जिसको nous कर सकते हैं यह पिरिप नॉर्मल I के ऊप में या L के रूप में लिख सकते हैं आई के रूप में लितोंस एन प्यादि ही नहाlines by 10 ही है तो इसका क्या यूज होता है वेटा X अच्छा 1-2 लिख सकता हूँ 2 का यह आ गया 10 का क्या आ गया वेटा X आ गया जैसे मुझे 24 लिखना है तो मैं इसको क्या लिखूँगा 20 पलस 4 लिखूँगा या नहीं लिखूँगा 4 का मैं क्या लिखूँगा अब 4 के time 4 आई तो लिख नहीं सकता मैंने कहा 4 और 9 का तो especially ध्यान रखना है अपने को 4 और 9 का especially ध्यान रखना है जहां कहीं 4 और 9 आजाए Roman number में वहां बहुत special ध्यान रखना है 4 के लिए तो अपन 5 से ज़स्ट पहले आता है ये बोलेंगे IV ठीक है फोर 5 से ज़स्ट पहले आता है IV अच्छा जी 20 के लिए 2 times 10 लिख सकता हूँ हाँ न ये लो XXIV जैसे मुझे 37 लिखना है आपने मैंने कहा 30 पलस 7 7 के लिए क्या यूज होगा 5, 6, 7 आ गया अच्छा जी इसके बाद 30 30 के लिए 3 अक्साद गया 10, 20 और ये 30 तो ये हो गया 37 का अंस्वर अच्छा जी मैंने लिख दिया 41 जहां से सुनो मैंने क्या लिखा वेटा 41 अरे 1 पलस 40 आप ये तो कहोगे परन्तु 1 का तो आप आई लगा दोगे ठीक है पर 40 40 फोर आ गया इसमें 40 में मैंने कहा 4 और 9 का इस प्रेशली ध्यान रखना है अब यहां तो फोर नहीं है 40 है 40 है तो 40 किस से पहले आता है 10 वाले पोजिशन में देखो 50 से पहले आता है 5 वाले पोजिशन में 4 5 से पहले आता है ठीक है situation में 5000 से पहले क्या पिटा 4000 इस तरीके से आपको क्या करना पड़ेगा ध्यान देना पड़ेगा इस चीज के ओपर तो आपको पहले तो यह 0.8 चीजों पर सब्सेर्च ध्यान देना है तो 40 है किसे पहले आता है 50 से Paheel 50 के के लिए क्या यूज हुआ है 50 से कितना पहले है वेटा 10 10 पहले न तो 10 के लिए क्या यूज होगा वेटा XL आई है क्योंकि XL 50 50 से 10 पहले कितना 40 41 तो ये XL आई आएगा ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई आगई अब मैं आपको कहूँँगा सर 92 लिखो 92 लिखो आपने कहा सर 90 पलस 2 लिख देता हूँ मैं इसको ठीक है बात आप की सही है 90 पलस 2 2 के लिए तो सर 2 आई लगा दिये बात ये भी सही है की 2 के लिए 2 आई लगा दिये देखो 1 से 10 तक आपको आ रही है तो फिर दिकत नहीं है 90, 99 आ गया रहे 9 किस-किस से पहले देखो यहां जैसे यह लण किया है आपने, वैसे यह करो 10 से पहले 9 आता है 100 से पहले 90 आता है और 1000 से पहले 900 आता है, बताओ आता है या नहीं आता है या नहीं आता हाँ, तो 10 यह वाली situation इसमें आपको दिखाए दे रहे है, 100 से पहले 90 100 के लिए क्या यूज होता है बेटा C, और कितना पहले है 10 पहले है, तो आकस C लगाऊंगा या नहीं लगाऊंगा इसके लिए लगा दिया मैं, आकस C आकस C ठीक है यह हो गया 92 बताओ कि इसको यह बात समझ में नहीं आई अब अपन questions पे चलते हैं और questions के उपर मैं बात कर लेता हूं आपको बेटा यह तो लिख लेना है 1 के लिए 2 के लिए, 3 के लिए, 4 के लिए 10 तक का आप learn कर लो उसके बाद आपको यह learn करने 5 का V होता है 10 का X होता है 50 का L होता है 100 का C होता है 500 का D होता है 1000 का देखो कोई भी चीज आप से बचेगी नहीं अब आपन questions के ओपर discuss करते हैं किस पर discuss करते हैं? Qution पर Qution पर discuss करते हैं 49, ध्यान से देखिए 49 आप 49 को क्या लिखोगे? Sir 40 पलस 9 लिख दू बात तो तेरी सही है 40 पलस 9 लिख सकते हो 9 का तो Sir में 9 10 से पहले आता है 9 पर मैंने का 4 और 9 पर स्पेशली ध्यान देना है 9 तो Sir किस से पहले आता है? 10 से पहले आता है 10 का AX होता 10 से 1 पहले आता है तो sir ix लिखोगा मैं इसको ठीक है ix लिखो 40 को तुम क्या लिखोगे बेटा 40 को तुम क्या लिखोगे 40 किस से पहले लिखोगे 50 से पहले किस से पहले लिखोगे बेटा 50 50 के लिए क्या यूज करते हो L और 50 से कितना पहले है 10 पहले है तो 10 के लिए X X L I X होगा तो 49 का क्या होगा वेटा X L I X बताओ यह होगा या नहीं होगा अब मैं बात करता हूँ किसकी 69 के 69 के लिए आप क्या लिखोगे सर 60 पलस 9 लिखोगा सर 60 पलस 9 लिखोगा तो 60 पलस 9 लिखोगे 9 तो 10 से पहले आता है I X लिखोगे लिखोगे या नहीं लिखोगे 60 50 पलस 10 होता है न 50 के लिए तो क्या आता है L और 60 के लिए क्या आएगा X तो यह हो गया 69 L 50 और यह 10 60 और यह 9 I X जैसे नोर्मल आप वेसे भी लर्ण कर ले न 10 को अपन X बोलते है 20 को अपन 2 टाइम अक्स लिखते हैं 30 का अपन क्या करेंगे 3 टाइम अक्स कर देंगे 40 अब देखो 4 टाइम अक्स नहीं कर सकते मैंने का कोई भी चीज इस कंटिनिटी में कितनी बार नहीं होने चीए 4 बार नहीं होने चीए तो अपन गए 50 पे और 50 को तो बोलते हैं क्या L और L से कितना पहले है 10 पहले है 60 को क्या कहेंगे L X कहेंगे 70 को क्या कहेंगे वेटा L X कहेंगे 80 को क्या कहेंगे L triple X कहेंगे अच्छा जी 90 अब L four time X नहीं लिख सकते च्यार बार X नहीं लिख सकते तो 90 से पहले क्या जाएंगे लिखेंगे 100, 100 को C बोलते हैं तो C से कितना पहले 10 पहले तो X इस तरीके से अपन इसको लिखते हैं तो अब आपको बात करता हूँ 72 की तो 72 में आप धान से देखिए 70 पलस 2 होता है 70 पलस 2 होता है 2 का आप क्या लिखोगे yellow 2 को आप 2i लिख दिए 70, 50 पलस 20 होता है 50 के लिए L आया और 20 के लिए yellow बता हूँ आएगा या नहीं आएगा इसली आजाएगा 89 89, 80 पलस 9 होता है या नहीं होता है होता है 80 के लिए मैं क्या यूज़ करूँगा L, triple, X 50, 60, 70, 80 9 के लिए क्या यूज़ करूँगा I, X continuity में तो नहीं है ना बीच में I आगे ना इसलिए ये नहीं किये गलत होगा continue में नहीं होना चाहिए लगातार नहीं आना चाहिए लगातार च्यारक्स होते तो वो 100% क्या होता वेटा गलत होता समझे है नहीं समझे है आप अभी अब बात कर रहा हूँ किसकी 98 की 98 में ध्यान दो 90 पलस 8 होता है 90 के लिए X, C यूज़ क्या होता है क्योँ? क्योंकि 8 का तो क्या होता है V, triple, I V, triple, I देखो 1 से लेके 10 तक का आप लर्ण करना पड़ेगा उसके बाद 100 से जश्ट 10 पहले क्योंकि मैंने का 4 और 9 वाली सिचुएशन पे थोड़ा सचेत रहना अपने को 100 से जश्ट 10 पहले 90 यह हो गया 98 पताओ किसको समझ में नहीं है अब बात करता हूँ किस की 92 की तो बैटा 92 को देखो कैसे दिनोट करते है 90 पलस 2 होता है 2 को डवल आई से दिनोट कर देंगे 90, 100 से 10 पहले 100 का C और इस से 10 पहले X ठीक है इस तरीके से आज अपन रोमन नम्मर्स में कैसे नम्मर्स लिखते है वो आपको समझ में आ गया होगा अब अपन बात करते हैं next question की next question अब थोड़ा बड़ा आ गया अब आपको 236 3 digit के अदर इतनी देर अपन 2 digit की बात कर रहे थे इस question में अपन 3 digit की बात करेंगे देखो 3 digit में आप आई 1, 10, 100 यानकी यह 100 वाली situation 100 वाली situation में 3 वर्ड़ा आपने देखे थे की बैया 100 का तो क्या होता है C होता है 500 का क्या होता है D होता है और 1000 4 digit है परंतु 900 वाली position पे यह काम आएगा आपको पता होगा 1000 को M से डिनोट करते हैं तो आपको 1000 से 900 कितना पहले 100 अरे 100 पहले है अरे 100 पहले है 900 में 100 जोड़ोगे तब 1000 आएगा तो 100 पहले तो 100 को तो किस से डिनोट करते हैं वेटा C से डिनोट करते हैं और यह क्या बना वेटा CM यानि कि Chief Minister बन गया है वेटा Chief Minister नहीं है यह CM ही बोलना है और 900 के लिए यानि 1000 के लिए M है 900 के लिए आप क्या यूज करोगे CM और 400 के लिए आप क्या यूज करोगे CD क्या यूज करोगे CD क्योंकि 500 से कितना पहले 100 के लिए तो क्या आता है C तो 400 के लिए CD यूज़ करोगे और 900 के लिए आप क्या यूज़ करोगे 900 के लिए क्या यूज़ करोगे वेटा 900 के लिए आप यूज़ करोगे CM ठीक है अब आपके सामने situation है 236 तो आप कहोगे 200 plus 30 plus 6 बताओ कहोगे या नहीं कहोगे कल ही मैंने expended form बताए थी वही बात है आपको ठीक है वही बात है या नहीं या फिर इसको expended form में लिखके इसको आराम से लिख सकते हो 6 को आप कहोगे वी आई बताओ 6 है या नहीं 30 को आप कहते हो triple X बताओ कहते हो या नहीं कहते हो है और 200 को आप कहते हो क्या C क्योंकि 2 times C 100 का C होता है expanded form में वैसे क्या लिखोगे आप इसको वैसे क्या लिखते 6 plus 3 into 10 plus 2 into 100 बताओ लिखते या नहीं लिखते इसको expanded form में से ऐसे ही लिखते आप 6 का तो आपको easily पता है 10 का क्या होता है X और कितने time लिखना है इस 10 को 3 time तो 3 X लिख दोगे अच्छा जी 100 का क्या होता है C कितने time लिखना है 2 time तो यह हो गया C C X X X V I बताओ 236 का इस जिसा हो गया या नहीं हो गया ऐसे ही आपन 342 का करेंगे 342 300 plus 40 plus 2 या तो ऐसे कर लो या फिर इसको कर लो 3 into 100 plus 4 into 10 देखो जिस बच्चे ने पहले की number system का part 1 और part 2 नहीं देखा है सबसे पहले part 1 और part 2 को देखे उसके बाद में आपको यह expanded form बहुत इजीली समझ में आ जाएगा जो part 2 के last में दिया हो है वीडियो के है ना जो बचा अचानक देखना चाहरा है तो part 2 number system का जो part 2 है मेरा उसके playlist बनाई हुई है उसमें आप देख सकते हो आराम से plus 2 2 का क्या आएगा double line 10 कितने time 4 time अब 4 time तो कोई चीज अपन लिख ही नहीं सकते तो 50 वाली situation पे जाना पड़ेगा 40 है तो 50 वाली situation में आता है L और उससे just 10 पहले XL ठीक है वई 100 कितने time 3 time तो अपन लिख सकते हैं तो 100 का क्या होता है C और C को कितने time लिखना पड़ेगा 3 time यानि कि 342 का होगा CCC XL I और इसका क्या होगा CC XXX VI ठीक है अब आगया 478 तो 400 इसका screenshot ले लीजिए 478 498 आगे करौँगा हाँ तो मैं 236 342 का करा चुका था 478 के बारे में discuss करूँगा मैंने कहा 4 expanded form में लिखिया आप इसको easily 4 into 100 plus 7 into 10 plus 8 यही होता इसका expanded form अच्छा जी 8 को आप V triple I कहते हो ठीक है जी कोई बात नहीं 7 into 10 आपको पता है कि 50 से अबाउ है तो 50 के लिए L और उसका उसका डबल X तो यह हो गया 50, 60, 70 ठीक है 100 4 time 100 4 time regular तो लिखी नहीं सकते पन तो अपने को 400 के लिए किस पे जाना पड़ेगा 500 पे जाना पड़ेगा 500 के लिए तो क्या use होता है बेटा D 500 के लिए क्या use होता है D और प्रंदू उससे 100 पहले है तो 100 को C तो इसको बोलेंगे CD वैसे भी मैंने बताया था कि 400 के लिए लर्ण कर लो क्या होता है बेटा CD और 900 के लिए लर्ण कर लो क्या होता है बेटा CM क्या होता है CM 40 के लिए लर्ण कर लो क्या होता है XL 90 के लिए learn कर लो क्या होता है X से C ये ऐसे भी learn कर सकते हो 4 के लिए learn कर लो I V और 9 के लिए learn कर लो I X ऐसे भी आप learn भी कर सकते हो इनको हाँ आप इनको क्या कर सकते हो वेटा learn कर सकते हो 400 के लिए आप क्या लिखोगे सीधा CD क्या लिखोगे बेटा CD तो 400 400 के लिए CD लिखोगे 70 70 को दर्शाएंगे अपन किस से L XX8 के लिए अपने लिखेंगे वी ट्रिपल आई ठीक है तो इस तरीके से यह पॉर्ट से उखेंगे अब आ गया 598 500 प्लस 90 प्लस 8 ठीक है 8 के लिए तो मैंने क्या कहा वी ट्रिपल आई यूज करेंगे 90 के लिए 90 किस से पहले है 90 के लिए क्या यूज होगा X से C 90 के लिए क्या यूज होगा बेटा X से C 500 के लिए क्या यूज होता है D 500 के लिए D यूज होता है न तो आप इस तरीके से इजिली लिख सकते हो D X C V III ठीक है 614 600 प्लस 10 प्लस 4 4 को आपन दर साते हैं IV 4 को आपन किस से दर साते हैं IV से 10 के लिए अपन X यूज करेंगे और 600 500 से 100 बड़ा है 500 के लिए D और C 500 प्लस 100 600 है न इस तरीके से आप इसका अंसर निकाल लोगे 759 759 का देखिए आप ध्यान से देखिए बेटा 700 प्लस 50 प्लस 9 9 को मैंने कहा किस से दिनोट करोगे आई आक से 50 के लिए यूटेलाइज करोगे और 700 के लिए आपको पता है 500 सेवन टाइम 100 तो लिखी नहीं सकते है अपन तो इसके लिए बीच में ब्रेकर का काम कौन करता है बेटा 500 तो 500 के लिए आप क्या यूटेलाइज करोगे बेटा D और उसके बाद में 200 और बचके 200 के लिए अपन यूटेलाइज कर सकते हैं क्या C तो यह हो गया 759 तो चलो अ आपके लिए क्यूस से मुझे 957 का लिख के दिखाएए 957 तो जो बच्चे जबलदी से इसका आंस्वर कमेंट सेक्षन में देना कि 957 का क्या होगा 957 का क्या होगा अब अपन समझेंगे कि रोमन नमबर यदि आपको गिवन हो तो अपन उससे कैसे अपन नमबर में लिखेंगे तो आपने देखा था कि यह वी आई यह वी आई तो किसको डिनोट करेगा 6 को करेगा या नहीं करेगा उसके बाद डबल एक्स लिख रखा है डबल एक्स किसक वहाँ हुआ या नहीं वहाँ इसको क्या कोगे 26 देखो बेटा 10 10 टू टाइम आया तो 20 हो गया वी आई कितना हुआ 6 हो गया तो यह कितना हो गया 26 इधर देखो 10 10 20 आया I X I X यानि कितना होता है 9 तो यह हो गया 29 L L का मतलब तो 50 प्लस 10 60 प्लस 70 तो यह तो कितना हो गया 70 और प्लस में क्या दे रखा है वेटा 2 दे रखा है तो यह हो गया 72 ठीक है XC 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 का क्या होता है देखो या तो आप इस तरीके से चलो I का क्या हो गया 1 और XC का क्या हो गया 90 मैंने कहा 100 से ज़स्ट 10 पहले तो कितना आता है 90 आता है 90 पलस I का क्या 1 कितना हो गया वेटा 91 अब की वार देखो C, C का मतलब क्या होता है, 100, C का मतलब क्या होता है, 100, L, L का मतलब क्या होता है, 50, और, पलस, ये 20, पलस 2, तो 100, 150, 170, 172, कितना बना बेटा, 172 बना, आप देखो आगे, next, C, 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 C का मतलब क्या हो गया, 300 हो गया, मोटा मोटा हो गया, 300 तो, पलस, double X, double X का मतलब क्या हो गया, 20 हो गया, पलस, आई X का मतलब क्या होता है, 9, तो 329, ये आप easily इनको कर सकते हो, देखो जहां से सुनो, जिन वर्ड के उपर आप जा रहे हो उन वर्ड को ऐसे लिखते रहो आप ऐसे भी कर सकते हो सर मेरे तो समझ में नहीं आया अरे इस मांडो आपकी कुछ भी समझ में नहीं आये तो ध्यान से फिर से सुनना इस अक्स को आप क्या लिखोगे सर टेन लिखोंगा इस अक्स को फिर पलस 10, 20, 20 प्लस 5, 25 प्लस 1, 26, बताओ आया या नहीं आया, मैं सर आ गया, इसका देखो वेटा, सर इसको क्या लिखूँगा, सर इसको भी 10 लिखूँगा, इस अक्स को फिर क्या लिखूँगा, तेन लिखूँगा पलस सर क्या लिखूँगा अब देखो या बड़े से पहले छोटा आ रखा नहीं छोटे के बाद बड़ा नहीं आना चीए ये थोड़ा सा गड़बड कर सकता है तो आप इसको एक साथ लेना पड़ेगा फिर इसी सिच्वेशन में कि छोटे से पहले बड लेना है आई अक्स कहीं साथ तो नहीं पड़ा जाता है बोला हाँ सर पढ़ा जाता है क्या नाइन नाइन पढ़ा जाता है नहीं पढ़ा जाता तो नाइन तो टवंटी नाइन देखो ध्यान से सुनो जो बच्छे एक बर फिर से देख लीजी इस सिच्वेशन को कम्प्ली देख लीजिए completely फिर से बता रहा हूं इसको आप 10 पढ़ोगे इसको फिर 10 पढ़ोगे जिस बच्चे की बिल्कुल कुछ भी समझ में नहीं आया फैले तो अब फिर से समझी देखिए वी को 5 पढ़ोगे आई को क्या पढ़ोगे 1 यह हो गया total add करोगे तो 26 हो गया अब इसमे आदुमें बडा लिख रखा है 10 और 10 से पहले 1 लिक रखा है 10 से पहले 1 लिक रखा है तो 10 से पहले 1 आये तो कितना होता है 99 तो यह कितना हो गया 29 फिर से ध्यान से देखो L का क्या होता है 50 होता है ठीक है बड़ा ही लिक रखा है ना पहले बड़ा लिक रखा है बड़ा फिर छोटा फिर बराबर है फिर छोटा फिर बराबर है आप इसे देखो वर्ड के अंदर देखो कहीं ऐसा तो नहीं दे रखा कि ये वहाँपीस L लिख दिया हो नहीं फिर तो दिक्कत होने वाली है आपके साथ तो ऐसा नहीं होना चीए थीक है ना ऐसा नहीं होना चीए वेटा आपके मैं एक बात कहें लेra कर दू देखो, L 50 को denote करता है L किसको denote करता है? 50 को और ये 10, ये 10 अच्छा, ये 2, ये 1, ये 1 ठीक है, सही है, 50, 50 के बाद 3 आए है, बड़े से छोटे की तरह भी लिखावा है, ठीक है, कोई लिकत नहीं तो पहले, क्या लिखोगे? L का क्या लिखोगे? 50 लिखोगे या नहीं, लिखोगे पलस X का क्या लिखोगे वेटा? 10, पलस फिर इस X का 10 लिखोगे, फिर पलस इसका 1 लिखोगे, फिर इसका फिर 1 लिखोगे, लिखोगे या नहीं, लिखोगे लिखोगे, तो आप देखो, आप इसमें अड़ करो, 60, 70, 71 72 कितना हो गए वेटा 72 फिर देखो इसके उपराए अरे सर यहां तो 10 10 के बाद 100 एसा कैसे हो सकता है सर तो इसका मतलब यह 7 पड़ा जाएगा साथ अक से सी, कुछ होता है क्या हंड्रेड से जश्ट दस पहले कितना आता है, हंड्रेड से जश्ट तेन पहले कितना आता है 90 आता है, आप यहां से भी कर सकते हो सर, पहले छोटा है, फिर बड़ा है तो साथ में, तो उल्टा पड़ो 100 से जश्ट 10 पहले क्या आता है 90 आता है सर कितना आता है 90 और प्लस I का क्या लिखोगे 1 तो टोटल कितना आ गया बेटा 91 आ गया 91 आ गया अच्छा जी अब देखो इसका C को 100 उसके बाद 50 उसके बाद 10 उसके बाद 1 हाँ ठीक है सही है लाइन में है न तो C का क्या लिखोगे बेटा, 100 लिखोगे, पलस, L का क्या लिखोगे बेटा, 50, देखो, बहुत easy है करने में आपके, X का क्या लिखोगे, 10, फिर X का क्या लिखोगे, 10, फिर I का क्या लिखोगे, 1, फिर I का क्या लिखोगे, 1, तो 150, 60, 70, 71, 72, 172, आपका अंसर होगा, अब आप इसकी तरब देखिए इसकी तरब देखिए यह क्या है मैं उपड की तरफ लिख रहा हूं कि क्रिपल सी इस चाहर है आई आक्स अब आप गए आप गए शर सीछी सी ठीक है उसके बाद छोटा दे रखा थीक है सी का कितना होता है सर हंड्रेड होता है फिर सी का क्या हुआ सर हंड्रेड हुआ फिर सी का क्या हुआ सर हंड्रेड हुआ सी का हंड्रेड हंड्रेड हुआ इस अक्स अक्स का क्या हुआ सर टेन हुआ फिर इस अक्स का क्या हुआ टेन हो तो यहाँ क्या लिखोगे? 9 लिखोगे वेटा 10 से जस्ट 1 पहले कितना? 9 तो आप 9 लिखोगे 100, 100, 200, 300, 300, 300, plus 10, 300, 10, 320, 329 आप क्या लिखोगे? 329 तो बताएए इजी सा है या नहीं है? अब आपको समझ में आ गया होगा कि रोमन नमर के अंदर अपने को दे रखा हो तो अपन उसको किस तरीके से लिख सकते हैं? एक-एक स्टेप करके वेटा आप लिख सकते हो और अब आपन नेक्स्ट क्यूसन की तरफ चलते हैं नेक्स्ट क्यूसन की तरफ चले तो अब आपका Roman number का जो point है वेटा वो फिनीश हो चुका Roman number से military school और senior school में जनरल लीक युशन पूछा जाता है अब अपन जो पढ़ रहे हैं वो successor और predecessor के बारे में पढ़ रहे हैं तो successor और predecessor क्या होता है मैं आपको एक बात बताऊँ गा एक छोटा सा example बहुत छोटा सा point है वेटा कुछ नहीं है मैंने कहा two two का successor देखो वेटा ध्यान से सुनू two का successor क्या होगा और predecessor successor बाद वाले को बोलते है success success कम मिलती है वेटा जब पढ़ाई करोगे उसके बाद में मिलती है पहले मिल जाती है तो ये तो बाद में मिलेगी तो two के बाद में क्या आता है three तो two का successor क्या हुआ वेटा थ्री हुआ और predecessor क्या होता है वेटा predecessor पहले क्या आएगा पहले two से पहले क्या आता है one एक तो मैं आपको बात बताऊ एसी situation में आपके predecessor और successor का point easy सा है पहले क्या आता है विटा? 3 आता है 4 का successor वाद में क्या आता है विटा? 5 तो 4 का predecessor और successor easy सा point है परन्तु यहां आपको एक देखो game बताता हूँ आप इसका total करो predecessor और successor का क्या होता है? 8 क्या होता है विटा? 8 4 को 2 से multiply कर लो तब भी क्या आया वेटा? 8 आया आप इदर देखा इसका add करो, sum करो कितना आया? 4, 2 को 2 से multiply करो यानि कि जो given number होता है उसका predecessor और successor का sum उस number को 2 से multiply करने पर पता चल जाता है बताओ पता चल जाता है यानि पता चल जाता है? और इनके बीच में गेप और इनके बीच में गेप हमेशा 2 का होता है किसी भी same number का predecessor और successor का जो गेप होता है, जो difference होता है वो always क्या होता है बेटा? 2 आप से एक statement दे दिया जाए if a same number is predecessor and successor difference is always equals to 2 तो क्या आप से ज़स्ट एक question पुछा गया कि एक number है जिसका predecessor और successor का difference 2 है क्या ये statement right है या wrong, तो ये statement बेटा right है, देखो आप कैसे देखोगे मैंने कहा 5 और 3 में कितने का difference है 5-3 क्या होता है? 2 मैंने कहा 3 में से 1- करो क्या है? 2 तो किसी भी number के predecessor और successor का जब गेप करते हैं या difference करते हैं तो ये सी situation में क्या आता है? क्या आता है वेटा? 2 आता है difference हमेशा क्या आता है? 2 और sum हमेशा क्या आता है? उस number को 2 से multiply कर दो जैसे मैं और भी questions आपको समझाता हूँ यहाँ पे, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि इतना hard नहीं है ये इतना बहुत easy point है वेटा मैंने अब यहाँ पे कहा difference पूछा है और एक ही number का पूछ रहा हूँ predecessor और successor और उसका difference तो आपका answer आ चुका होगा क्या है? 2 क्या है वेटा? 2 क्यों? क्योंकि आपने लिखा 5 time 9 लिखो 5 time 9 आपने 5 time 9 लिखा और इसका predecessor निकालने लगए इसका predecessor होगा 9, 9, 9, 9, 8 और इसका क्या होगा? 1 leg 1 leg 1 leg में से 99,998 मैंनस करो 99,998 मैंनस करोगे 10 में से 8 कि इतना? 2 9 में से 9 गया 0 9 में से 9 गया 0 9 में से 9 गया 0 यह वन तो इधर के रही हो चुकी थी ना तो अब आपने देखा कि गेप क्या है तो जब भी किसी भी नंबर एक ही नंबर का प्रेडिसीजर और सक्सेजर का डिफरेंस आप से पुछे तो वो ओल्वेज क्या होता है विटा टू होता है ये बात आप माइन कर देना किसी भी नंबर का प्रेडिसीजर और सक्सेजर का जब डिफरेंस किया जाता है तो उसका आंस्वर ओल्वेज तू आता है ठीक है विटा नेक्स्ट क्यूशन की सलाइड़ी पर चलते है बन अब आपको दे रखा है प्रेडिसीजर और प्रेडिसीजर ओफ नाइन सेवन एट फाइव इच मैंने कहा था किसी भी नंबर का आप देखो नाइन सेवन एट फाइव का प्रेडिसीजर तो क्या होगा नाइन सेवन एट फाइव और सक्सेजर क्या होगा सक्सेजर होगा बेटा 9786 अब इसका क्या पूछ रहा है आपसे sum पूछ रहा है मैंने कहा था या तो तुम इनका sum कर लो या फिर यह जो given number है इसको किसे multiply कर दो बेटा तू से answer same ही आएगा या तो इस predecessor और इस successor का आप sum करो sum करोगे तो 9784 ऐसा का ऐसा आप return करोगे और 9786 आप as it is return करोगे 6410, 018, 816, 1117 का 7, 1 14, 1, 15 का 5, 1 99, 18, 1, 19 19,570 आया 9785 को 2 से multiply करो देखो 9785 को 2 से multiply करोगे तब भी आपका answer क्या हैगा बेटा 25, 10 का 0, 1 28, 16, 11, 17, 7, 1 27, 14, 1 16, 7, 1 15 का 1 29, 18, 1, 19 तो 19,570 आपने देखा कि predecessor और successor अपने को निकालना ही नहीं पड़ता क्योंकि आप से predecessor और successor का क्या पूछा था sum पूछा था तो ऐसी situation में जो number आपको given था question में उसी को किस से multiply कर देते 2 से multiply कर दो आपका answer आ जाएगा चलो next question की तरफ चलते हैं अपने the product between the successor and predecessor of 159 is अब की वार आप से क्या पूछ रहा है वेटा product पूछ रहा है और product का means क्या होता है वेटा product का means multiply होता है किस किस का multiply पूछ रहा है successor का और predecessor का कियन से predecessor का 159 आप एक बात बताईए मुझे आप मुझे एक बात बताई वेटा ये जो 159 है इसका predecessor तो क्या होगा 158 होगा और successor क्या होगा 160 होगा तो 158 को किस से multiply करना है 160 से multiply करना है 158 को किस से multiply करना है 160 से multiply ये 0 as jt लिख देंगे 168 कितना होता है आप 158 को 16 से मल्टिप्लाई कर लीजिए 6,8 जा 48 का 8,4,6,5 जा 30,34,3,6 बन जा 6 और 3,9 और ये कितना आ गया है 158 ये 8 आ गया, ये 2 आ गया, ये 1 आ गया ये 15 आ गया, ये 2 आ गया तो ये आ गया 25,28,0 25,280 25,280 आपका क्या होगा, आंस्वर होगा तो प्रोडेक्ट निकालना था, तो आपको क्या कर देना था, मल्टिप्लाई आपको डिफरेंस में ये मैसा याद रखना आंस्वर 2 आएगा प्रेडिसीजर और सक्सेजर में और सम जब आप से पूछ लिया जाए तब आपका अंस्वर क्या होगा, उस नंबर को 2 से मल्टिप्लाई कर दो वही आपका अंस्वर होगा और प्रोडेक्ट जब आप से पूछ लिया जाए तो प्रेडिसीजर और सक्सेजर को आप क्या करो वेटा मल्टिप्लाई करो, निकाल कर तो आपको predecessor और successor का point समझ में आ गया होगा predecessor किसी भी नमर का predecessor पुछा जाए जैसे मुझे minus 5 का predecessor पुछा जाए हाँ minus 5 का predecessor क्या होगा question बहुत अच्छा है तो minus 5 का predecessor क्या होगा वेटा minus 6 या minus 4 minus 6 होगा वेटा और minus 5 का successor क्या होगा minus 4 होगा इते सर उल्टा क्यों हो गया है यह तो बाद में क्योंकि आप number line बनाओगे वेटा जो आगे की topic number system का जैसे फिनिस होगा मैं number line वाला point करा हूँ इंटिजर तो वहां आपको बताऊँगा यह 0 होता है यह 1 2 3 4 और इधर देखो वेटा माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 माइनस 4 माइनस 5 माइनस 6 देखो 2 का predecessor 1 और 2 का successor 3 बताओ है या नि 2 के बाद में 3 है 2 से जश्ट पहले क्या है 1 इसी परकार माइनस 5 का से पहले क्या है माइनस 6 यानि कि माइनस 6 इसका क्या हुआ predecessor और माइनस 5 के बाद में क्या है माइनस 4 तो माइनस 4 इसका क्या हुआ successor क्योंकि माइनस वाले numbers में उल्टा गेम होता है आप number lines पे जब जाके करोगे तो आपको equation समझने है